हलो दोस्तो एकजाम अकेडमी पर आप सभी का स्वागत है जहाँ पर हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक टीचिंग और नौन टीचिंग पोजिशन पर जो भी रिक्रुमेंट आता है उसका अपडेट आप लोगों तक पहुचाते रहते हैं आज हम बात करने वाले हैं इंडियन इस्टिट्यूट आफ टेक्नोलोजी जो की गाधी नगर में इस्टैबलिश्ट है यहाँ पर डायरिक्ट रिक्रुमेंट निकल आया हुआ है नौन टीचिंग पोजिशन है जिसके उपर हम वीडियो में डिसकस करने वाले हैं हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है चैनल को सस्क्राइब कर ले ताकि इस तरीके का अपडेट आप लोगों को समय पर मिलता रहे है यहाँ आप देख सकते हैं इस नौटिफिकेशन में टोटल आप जो सीट्स है वो भ अगर आप लिब्रेरियन के लिए फार्म अपलाई करना चाते हैं तो यहाँ एक पोस्ट पर रिक्रिमेंट मांगा गया है जो मैक्सिमम यहाँ पर सैलरी है इस पोस्ट के लिए वो एक लाग चौवालीस हजार दो सो रुपए से यहाँ इंट्री सैलरी आपके स्टार्ट कर आपके पास हो तो आप एलिजबल है साती सात आपके पास माश्टर्स हो लैब्रेरिस साइंस में इनफार्मिशन साइंस में 55% मांक्स के साथ आपने पास आउट किया हुआ हो 10 य zooming का यहाँ पर Experience भी मांगा गया है Depptey Librarian के पोस्ट पर आपने वर्ग किया हुआ हो तो इस पोस्ट पर फार्म अप्लाई करने के लिए वही जो एज लिमिट इस पोस्ट के लिए रखी गई है 57 साल तक कि किसी भी कंडिडेट को फार्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पर इन्वाइट किया गया है वही अगला जो रिक्रुमेंट है वो डिप्टी लैब्रेरियन का पोश्ट है यहाँ पर एक पोश्ट रखा गया है पी डवलू डी जनरल कटेग्रीज में मैक्सिमम यहाँ पर सैलरी 57,800 रुपई की रखी गई है यह इंट्री सैलरी है केडमिक पे लेबल 12 का यहाँ पर रखा गया है और जो मिनिममम क्वालिफिकिशन यहाँ पर रखे गए है उसमें आप लोगों का पोश्ट ग्रिजुएशन इन लैब्रेरी साइन्स इन फार्मेशन साइन्स डेक्यूमेंशन में आपके पास 55% मार्क्स के साथ आपका पोश्ट ग्रिजुएशन होना जरूरी है साथी साथ गूट एकेडमिक रिकार्ड आपके पास हो और जो मिनिममम यहाँ पर एक्सपिरियंस मांगे गए हैं एक यह का आपके पास असिस्टन लैब्रेरियन का वर्क एक्सपिरियंस हो तो आप एलिजबल है इसे पोश्ट पर फार्म अप्लाई करने के लिए अगला जो रिक्रुमेंट है सुप्रिडेंडिंग इंजीनियर का पोश्ट है एक वेकेंसी निकल कर आई हुई है जो मिनिममम सैलरी यहाँ पर आप लोगों को प्रवाइड कर आई जा रही है एक लाक तेईस हजार सौर रुपय की इंटरी सैलरी यहाँ पर है और मिनिममम क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर रखे गए है इस पोश्ट के लिए उसमें बीई बीटेक आप लोगों के पास हो साधे साध बारा साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस आप लोगों के पास हो तो आप एलिजबल रहेंगे 50 यर्स का एज लिमिट यहाँ पर लगाया गया है वही मेडिकल आफिशर का पोश्ट है टोटल एक सीट रखी गई है मिनिममम जो सैलरी है चपन हजार एक सो रुपय की है और मिनिममम क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप लोगों का बैचलर रखा ग रहे हैं अगला जो रिक्रिमेंट है वो सिस्टम एनलिष्ट के लिए निकल कर आया हुआ है जिसमें टोटल एक पोश्ट है सैलरी की कर हम बात करें तो यहाँ पर 56,100 रुपय की सैल इंट्री सैलरी रखी गई है और मिनिममम क्वालिफिकेशन यहाँ पर M.E.M.T.E.C. 55% मा आप लोगों का 4 years का experience मांगा जाएगा और अगर आप लोगों के पास first class M.E.C.E. का degree है तो यहाँ पर आपको 6 साल का experience मांगा जाएगा इनमें सो कोई एक भी qualification आपके पास है तो आप eligible रहेंगे इस पोश्ट पर apply करने के लिए maximum जो age limit यहाँ पर रखी गई है वो 45 साल की रखी गई इसके उपर के candidate फार्म अपलाई नहीं कर पाएंगे assistant engineer जो की civil electrical में मांगे गए हैं उसमें total दो सीटे है minimum salary यहाँ पर 44,900 रुपए की रखी गई है और जो qualification है उसमें B.E.B.Tech in civil electrical engineering में मांगा गया है 55% marks के साथ प्लस 3 साल का यहाँ पर experience भी आपसे मांगे गए है junior engineer का post है total एक post पर requirement मांगा गया है 35,400 रुपए की entry salary है qualification यहाँ पर 3 years का diploma आपके पास हो 55% marks के साथ civil में, electrical में, electrical engineering में साथ यसाथ आपके पास 3 years का experience भी हो related work field में junior superintendent की vacancy निकल कर आई हुई है जिसमें total 2 सीटे हैं salary यहाँ पर 35,400 रुपए की है qualification यहाँ पर master degree आपके पास हो 55% marks के साथ related subject में 3 साल का यहाँ पर experience भी मांगा गया है या आप लोगों के पास अगर bachelor degree है तो उसमें 55% marks के साथ आपको pass out होना है और साथ यसाथ 5 years का आपके पास experience हो तो आप eligible रहेंगे यहाँ इस post के लिए junior account officer के लिए एक post है master degree यहाँ पर 55% marks के साथ qualification मांगा गया है librarian information assistance का post है total 2 सीटे है 29,200 रुपए की entry salary यहाँ पर आपको provide कराए जाएगी master से यहाँ पर library science information science से related degree आपके पास 55% marks के साथ pass out होना जरूरी है एक साल का यहाँ experience भी मांगे गया है assistant staff का post है यहाँ पर जिसमें आप लोगों को 29,200 रुपए की entry salary रखी गई है qualification यहाँ पर intermediate रखा गया है 10 प्लस 2 आपके पास है और साथ इसाथ आपने nursing council में 3 साल का experience आपके पास है तो आप eligible रहेंगे junior laboratory attendance का post है 15 seat यहाँ पर निकल कर आई हुई है जिसमें आप farm apply कर सकते हैं अगर आपके पास B.E. या B.T. की degree है 55% marks के साथ तो आप eligible हैं यहाँ पर 2700 से आपके increase salary start कर दी जाएगी junior assistant का post है total 11 seat है जिसमें आप farm apply कर सकते हैं bachelor degree यहाँ पर experience मांगे गये हैं 55% marks के साथ आप लोगों के पास bachelor pass out होना जरूरी है अगला requirement हमारा junior account assistance के लिए है total 4 seat है salary यहाँ पर 21700 की आपको provide कराए जाएगी और qualification यहाँ पर bachelor degree मांगी गई है 55% marks के साथ तो जो लोग भी farm apply करना चाते हैं वो apply कर सकते हैं इस farm को apply करने का जो last date है वो 15 जुलाई 2024 का date रखा गया है 15 जुलाई से पहले आप farm apply कर सकते हैं इस वीडियो में इतना ही इस तरीके के और भी information हम आप लोगों तक पहुचाते रहेंगे मिलते हैं एक नए वीडियो में नए information के साथ अब तक लिए thank you so much